विकास सिंग हमारे साथ खुद जुड़े हुए हम सीधा उनके पास चलते हैं विकास जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका इंडिया जीवी पर एक बार फिर से विकास जी आपने बहुत मत्वपून सवाल खड़ा किया नीरज जो सुशान सिंग राजपूत का कोक है वो कह रहा था कि उन्होंने सुबह जूस मांगा फिर ठंडा पानी मांगा और घर के हालचाल को लेकर साथ सफाई को लेकर भी नीरज से बातचीत की और पूस्वाट्टम रिपोर्ट में इस बात का जिक्र ही नहीं है कि उन्होंने सुबह कुछ खाया पिया था नमबर टू आपको मैं एक और महुत एहम बात बताओं कि मॉर्निंग में जब ये सुशान उठे हैं तो किसी बहन से उनकी बात नहीं हुई है और जो भी अगर उठने का बात जो भी उनका है और जूस पीने की जो बात है सिर्फ सर्वेंट्स बोल रहे है और जूस ही नहीं पिया था अनार का जूस कहते हैं पिया था और ये साथ-साथ वो भी लिया था क्या कहते हैं सकनारियल पानी और उसके एक घंटे के अंदर ही और मैं maximum दो घंटे के अंदर उन्होंने suicide किया तो definitely यह digest तो हो नहीं सकता था और जब एक बार आदनी की मौत हो जाती है तो digestive system तो बंद हो जाता है इसलिए अगर वो juice था वहाँ पे तो उसका कहीं जिकर आना चाहिए था उसके अंदर suicide post-mortem report में दूसरी बात time of death नहीं है time of death बड़ा crucial है क्योंकि अगर मान लीजे उनको मार के लटकाया गया तो time of death पहले का होगा और अगर लटक के मरे हैं तो time of death बहुत लेटर होगा तो कई ऐसे post-mortem report में जो important चीज जो missing है जो कि बहुत ही routine है हर post-mortem report में आप देखिएगा हम लोग तो regularly देखते हैं post-mortem report criminal matters में supreme court में यह सब बहुत एहम बाते हैं जो कि एक छोटा सार मुफस्सिर town भी जो post-mortem report होता है ना वहाँ पे भी सारी बाते लिखी हुई आती है तो यहाँ इतने बड़े high profile case में और इतने बड़े hospital में जो कि regularly post-mortem करता आया है परिविन बावी से ले करके जिया खान से ले करके सुशान सिंग राजबूत सब का post-mortem यहीं पे हुआ है इस hospital को तो super specialized hospital मानना चाहिए post-mortem के काम के लिए क्योंकि इस सारे area में जतना film industry का जो area है न सारे area में यही hospital nominated है for post-mortem किसी दूसरे hospital में आप post-mortem नहीं करा सकते police नहीं इसको यह nominate कर रखता है तो कहीं नहीं police का इसमें बहुत ही बड़ा इसमें role आएगा कि एक तो इस तरह के hospital को nominate किया जिसकी इतनी बंदामी अगर आप Google search कीजिए Cooper पे तो सारे Google search यहीं बोलते हैं कि Cooper hospital में आप पैसे दे के कुछ भी करा सकते तो अगर Google search ऐसा बोल रहा है तो फिर ऐसे hospital को क्यो nominate किया number one अगर nominate किया भी तो इतने high profile case में अभी नेता के death में और खास करकि इतने जहां questions थे तो कम से कम कुछ और private hospital कुछ eminent लोगों को भी team maintenance कर लेते post bottom के team में so that कि कम से कम कोई भी जो important चीजे हैं वो miss नहीं होती तो कहीं न कहीं CBI इस मामले के तह तक जाएगा कि क्या दवाव था कि post bottom report में इतना casual तरीके से और कुछ भी नहीं देखा और ऐसे ही करके बना दिया विकास जी एक और ऐसा circumstance है जिसको लेकर सवाल खड़ा होता है ये कहा जा रहा है कि सुशान सिंग राजपूत ने बैट पही चड़के फिर बैट के किनारे से कूट कर ये फांसी लगाई है ये human psychology ही कहती है कि कोई स्टूल पे चड़कर फांसी इसले लगाता है कि अगर वो स्टूल एक बाई गर जाय तो उसको दुबारा कोई सहरा ना मिले बलकि इसके ठीक उलट अगर वो बैट से चलांग लगाते हैं तो यानि बैट उनकी अप्रोच में है human psychology ये कहती है कि वो दुबारा बैट का सहरा लेकर अपने आपको बचाने की कोशिश कर सकते थे या करते हैं तो आपको नहीं लगता कि यहां पर भी इस matter में भी थोड़ा सा संदेय पैदा होता है क्योंकि कोई स्टूल तो था नहीं देखिए ये बहुत संदेय जनक बात है ये बात मैंने भी कहा है पता नहीं आपके चैनल में आता ही चैनल में कहा है कि जब आदनी का human psychology होता है कि जब आदनी struggle phase में जाता है जब सास बिलकुल last में आ जाती है उस समय आदनी का ऐसा कितना भी resolve हो suicide करने का वो एक self preservation में वापस आ जाएगा बेडवे 100% ये मेरे को psychologist से भी बात हुई है उनका doctor से बात हुई है ये सब भी यही बात कहते है दूसरी बात, बड़ी important बात post-mortem report में कहीं पे ये जिकर नहीं है कि जो गर्दन था उसका कोई elongation हुआ क्योंकि होता क्या है न नेक पे थोड़ा सा snapping होगा elongation होगा तब ही आद्मी मरता है तो इसलिए वो भी post-mortem report पे कहीं ठाली ये दिया है caused by affectation, affectation तो आपको बहुत तरीकेस हो सकता है अगर आप भू पे आप वो पे उसकिसी के रख दीजिए पिलो भी रख दीजिए तो भी affectation ही कहला है या गले को अगर आप कोई तरह से खीच के अगर उसकिसी को आप लेटे आदमी को भी खीजिए एक आदमी कोई पेर पकड़े दूसरा गले पर कोई खीच के बेल्ट से अगर किसी को मार दे तो वो भी यही काउस बताएगा लेकिन जो इस काउस और जो हैंगिंग के काउस भी जो डेट का जो difference होता है वो गले का elongation होता है आईस का blocking out होता है मूँ पे जागाना होता है यह कुछ भी नहीं था उनके चेहरे में और आख भी एक बड़ा एक छोटा था यह सब बाते कहीं भी पोस्टमॉटम रिपोर्ट में मतलब मैंने तो आज तक इतना गैर जिम्में बारा पोस्टमॉटम रिपोर्ट कभी देखा ही नहीं आज तक सुपरिम गोर्ड में इतने हम लोग केस देखते आए हैं सर इस पोस्टमॉटम सर डेथ का ताइम नहीं है कोई वीडियोग्म्री कर वह और रिभाव कई और सिधार्थ पिठारणी और नीरज इनकसाथ तने हैं वीटनरेस संदीप यह लोग भी शके दाइरे में आ रहे हैं ऐसे कई सारे नाम और कई सारे सिच्वेशन आपने खुद ने कई दफ़ा खड़े किये हैं जो संधे पैदा करती हैं सब्सक्राइब जाना चाहते हूं यह जो तीन की विटनेस हैं इनके बारे में आपके क्या राय है मैं लोटूंगी आपके पास पहले पहले एक बड़ी खबर आ रही है वो दर्शकों को दे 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 मुंबे पुलिस ने सुशांत की केस डायरी सी बी आई को दे दी है सुशांत की जो अपनी डायरी है वो भी सी बी आई को सुपूर्द की है सुशांत की डायरी जिसमें सुशांत अपने सपने लिखा करते थे, सुशांत ये लिखा करते थे कि वो फ्यूचर में क्या करना चाते हैं, वो किस तरीके के काम करना चाते हैं, वो कौन से अर्मान हैं, जो वो पूरे करना चाते हैं, तो वो डायरी, सुशांत की डायरी, बुर्द किया गया है इसमें सुशांत का मॉबायल भी शामिल है और बाइल से भी बहुत सी चीजसे साफ हो पाएंगी क्योंकि बार-बार ये भी आसर कहा जाया था विकास झी कि सुशांत का सिम बार-बार चेंज भरा था नंबर बार-बार वो चेंज कर रहे थे देखिये सिम जहां तक परिवार को बालो में एक डिसंबर में चेंज udah me उनने रिया ने चेंजी किया परिवार को बहुत दिन तर कि बताया भी या नंबर सुदुनली जैन्वरी में जब बड़ी बहन को एक फोन आया एक ground number से तो उठाया तो पता चला कि सुषान का नंबर है तो इस लिए ये सब दो रिया ने बहुत हरकते ऐसी की है जो कि साफ जाहिर करता है कि उन्होंने बहुत ही गंभीर तरीके से सुषान को परिवार से अलग कर दिया और ये ऐसा इंशोर किया की परिवार से उनका समपर्खार है जिसमें कि उनका मांसिक कंट्रोल सुशान के उपर बहुत ज़बरदस बना रहे और इसी मांसिक कंट्रोल को बनाए रखने के लिए बहुत से वो चाल ऐसे-से चले सर्번िस को बदलना क्योंकि servant जो पुराने थे न या bodyguard था वो भी सुशान के लिए चिंतित रहते थे लेकिन जो नए आद्मी आए वो तो सुशान के लिए उनकी परवाथ ही नहीं वो तो सुर्व रिया जो बोलती थे वो करते थे इसलिए आज के दिन में अच्छा आपने संदीप सिंग का बड़ा एक एहम बात पूछा है कल मेरी बेहनों से बात हुई संदीप कोई बेहनों को कोई आइडिया नहीं है कहां से हेलिकॉप्टर से सड़नली टपक गिया वहाँ पे क्राइम सीन पे जहां मौत हुई रात को बहुत लेट पहुंचे जब तक हॉस्पिटल जा चुके थे परिवाद यह पुलीस बॉड़ी को ले करके तो जो एक बहन थी जब उसने बॉड़ी को देखा वहां घर पे इतनी वह जादा उसके उनपर इतना बड़ा सदमा लगा कि फिर उसके बाद वो अपने कंट्रोल में नहीं थी लेकिन यह बात तो आज खुलकर सामने आ रही है कि संदीब सिंग को तो कोई जानते ही नहीं है और इसलिए अब एक की विटनेस वो भी हैं और स्वीबिया हो सकता है उनसे भी पूछताच करेगी वेराल बहुत बहुत शुक्रिया विकास जमाइब साथ जोड़ने के लिए और इस चर्चा में शामिल होने के लिए बागत एक शोड़ी से ब्रेक का है